नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, सबसे पहले हम Hindi sahitya warta परिवार की तरफ से आप सब लोगों के लिए या आप सब लोगों से हम ये आग्रह करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि जब पूरा देश कोरोना महामारी से लड़, लड़ रहा है तो ऐसे में आप सब अपना भी ध्यान रखें और साथ ही साथ अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों और छोटे भाई बहनों का ध्यान भी रखें। और जो भी दिशा निर्देश स्वास्थ्य विभाग के द्वारा या फिर हमारी सरकार के द्वारा दिए जा रहे हैं उनकी अनुपालना कीजिए और घर में रहें, सुरक्षित रहें और घर से ही आप ऑनलाइन स्टडी करते रहिए दोस्तों, क्योंकि इस वक्त इससे इसके अलावा हमारे पास कोई दूसरा चारा भी नहीं है कि हम बाहर निकलें, वैसे घूमें पहले जैसे हम जाते थे। और ख़ासकर विद्यार्थियों के लिए एक अच्छी बात है कि हमें एक थोड़ा सा टाइम और मिल गया है। हालांकि परीक्षा की अगर तिथि हमारे पास होती तो हमें अपनी तैयारियों को उस तरीके से करने में और भी ज़्यादा आसानी हो सकती थी, लेकिन अभी तक हमें जो परीक्षा की डेट है वो मालूम नहीं है। तो अभी अपनी तैयारियों को निरंतरता के साथ यूं ही करते रहिएगा तो हमारे लिए वो ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है, ना कि हम इधर उधर ज़्यादा घूम गश्त इन दिनों करें तो ज़्यादा वो हमारे लिए अच्छा रहेगा। तो देखिए, हम यहाँ पर UGC NET JRF जो हिंदी है उसकी तैयारियां करते हैं। आप सब लोग लगातार Hindi sahitya warta परिवार के साथ जुड़े हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लगातार हमारे ऊपर भरोसा जताते हैं और हमारी हर एक वीडियो का, हमारे हर एक लेक्चर का आपको इंतज़ार रहता है। और एक महत्वपूर्ण चीज़ दोस्तों कि आप सब लोगों के लिए हमने 2004 से लेकर के 2020 तक के जो देखिए यूजीसी नेट की परीक्षा में पूर्व में जो प्रश्न पूछे गए थे उनको हमने व्याख्या सहित रखा है और उसकी पीडीएफ हम आपको मुहैया करवा रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में हम आपको उसका लिंक दे देंगे, दे दिया गया है, वहां पर आप उसको क्लिक करके खरीद सकते हैं। मात्र 100 या 110 के आसपास उसमें चार्जेस रहेंगे, तो बहुत ही उपयोगी साबित होंगे वो आपके लिए, क्योंकि इसमें हमने लगभग 1000 प्रश्नों को रखा है, बिल्कुल व्याख्या सहित वो प्रश्न है और हर तरीके के प्रश्न हमने इसमें रखे हैं। तो ये तो होगी बात दोस्तों कि आपने कोविड नाइन्टीन से बचना है, आपने जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है वो लेने हैं और बहुत ही जल्द हम आपके लिए जो हमारे दूसरे नोट्स हैं वो प्रोवाइड करने जा रहे हैं। तो आप बस यूं ही बने रहिए Hindi sahitya warta परिवार के साथ। और चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। और सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आज सबसे पहले हमने आपके लिए कौन सा प्रश्न रखा है। तो ये प्रश्न की जो सीरीज़ है, मॉक टेस्ट की सीरीज़ देखिए हम लगातार कर रहे हैं और इसकी पीडीएफ ही हम आपको आखिर में इसकी प्रोवाइड करवा देंगे। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक भी दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए 65 क्वेश्चन इससे पहले हमने कर लिए हैं जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो मॉक टेस्ट के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न संख्या 66 कहा गया है कि विश्व की भाषाओं का आकृति मूलक वर्गीकरण सर्वप्रथम किसने किया था। तो देखिए विश्व की जो भाषाएं हैं, जितनी भी भाषाएं हैं उनको लगभग विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से उनकी गिनती की हुई है। कुछ एक विद्वान कहते हैं जैसे जो विश्व की भाषाएं हैं देखिए उनकी संख्या कितनी बताई है उन्होंने, दो हज़ार सात सौ छियानवे बताई है। लेकिन कुछ विद्वान ये मानते हैं कि इनकी जो कुल संख्या है वो कितनी है, लगभग तीन हज़ार के आसपास मानते हैं कि जो हमारी विश्व की भाषाएं हैं उनकी संख्या लगभग तीन हज़ार के आसपास है, है ना। तो जो संसार की जो भाषाओं के जो दो प्रकार माने जाते हैं मेनली, एक आपका आकृति मूलक वर्गीकरण होता है, दूसरा आपका पारिवारिक वर्गीकरण होता है। ठीक है, तो यहाँ पर प्रश्न हमने किससे रखा है, जो आपका आकृति मूलक वर्गीकरण है उससे रखा गया है कि आकृति मूलक जो वर्गीकरण है यह सर्वप्रथम किसने किया था। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर एक, जो आपका प्रोफेसर श्लेगल थे। इन्होंने क्या है, विश्व की जो भाषाएं हैं उनका जो आकृति मूलक वर्गीकरण सर्वप्रथम इन्होंने ही किया है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आपका विकल्प नंबर एक, प्रोफेसर श्लेगल। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 67 है। यहां पर देखिए लिखा गया है कि दिव्योत्पत्ति, रनन, समन्वय ये चीजें क्या हैं। तो इस तरीके के प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और ये प्रश्न अब पूछे भी जा रहे हैं इस तरीके के प्रश्न यूजीसी नेट की परीक्षा में। तो देखिए आज की जो हमारी पूरी की पूरी ये वीडियो है या पूरा का जो पूरा जो लेक्चर है वो किसके ऊपर हमने रखा है, मेनली आपका जो इकाई एक है कि आपको इन इस इकाई से कितने ज़्यादा प्रश्न आते हैं, थोड़ा सा हट के आज हमने इन प्रश्नों को रखने की कोशिश की है। आप देखेंगे कि प्रीवियस में ऐसे जो प्रश्न हैं भाषा संबंधी वो थोड़े हल्के हो रहे थे और जैसे जैसे आप देख रहे हैं कि प्रश्नों का जो स्तर है अब धीरे धीरे बढ़ने लगा है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने इस तरीके के प्रश्न आपके लिए लाए हैं। तो ये प्रश्न है देखिए, दिव्योत्पत्ति, रनन और समन्वय क्या हैं। भाषा के हम बात कर रहे हैं तो ये भाषा संकेत हैं या फिर ध्वनि संकेत हैं या फिर भाषा प्रवृत्ति है या फिर भाषा की उत्पत्ति के सिद्धांत हैं। तो ये तो आप देखिए, आप जैसे हम भाषा की बात कर रहे हैं कि भाषा के संबंध में बहुत सारे लोगों ने बातें भी कही हैं कि कुछ क्या कहते हैं कि जैसे आपके भारतीय जो विद्वान हो गए या पाश्चात्य विद्वान हो गए हैं, उन्होंने भाषा को अलग अलग तरीके से परिभाषित किया है। ठीक है, कुछ ये क्या मानते हैं कि जो आपका भाषा है वो ध्वन्यात्मक शब्दों का शब्दों द्वारा विचारों का प्रकटीकरण है। ठीक है, कुछ कहते हैं कि जो भाषा क्या है, स्पष्ट सीमित तथा सुसंगठित ध्वनि है, है ना। और इसी तरीके की कुछ एक परिभाषाएं अलग भी हैं, कुछ कुछ देते हैं कि जो आपका अभिव्यक्ति के लिए हम जिन साधनों का प्रयोग करते हैं वही आपकी क्या है, भाषा मानी जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर दिव्योत्पत्ति, रनन और समन्वय की बात अगर हम कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि ये जो चीज़ें हैं, आपने देखा होगा कि भाषा की उत्पत्ति के जो अलग अलग विद्वानों ने मानी है कि अलग अलग तरीके से होती है, तो ये भाषा संकेत नहीं है और ध्वनि के संकेत भी नहीं है और भाषाओं की ये प्रवृत्तियां भी नहीं है। तो ये क्या है, ये भाषा की उत्पत्ति के सिद्धांत हैं। तो भाषा की उत्पत्ति जैसे कि मैंने अभी आपको बता दी दो तीन चार परिभाषाएं कि किस तरीके से हुई है, विद्वानों ने अलग अलग तरीके से मानी है। यहाँ पर जो ये सिद्धांत है देखिए ये क्या है, भाषा की उत्पत्ति के प्रमुख ये सिद्धांत माने जाते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर देखिए दिव्योत्पत्ति की, तो दिव्योत्पत्ति जो जिसको कहा जाता है डिवाइन थ्योरी। ठीक है, ये सिद्धांत है और इसके प्रवर्तक या जो कहाँ इसको पाया जाता है सबसे पहले इसका वर्णन, तो ये आपके प्राचीन जो धर्म ग्रंथ हैं उसमें मिलता है इसका वर्णन, जो आपका कौन सा सिद्धांत है, डिवाइन थ्योरी या फिर दिव्योत्पत्ति। दूसरा आता है आपका देखिए रनन। रनन मतलब एग्रीमेंट, आपका जो डिंग डोंग थ्योरी इसको कहा जाता है, जो आपकी रनन जिसको कहा जाता है, है ना, रनन जो पद्धति है, भाषा की उत्पत्ति के जो प्रमुख सिद्धांत इसको माना जाता है रनन को। और इसके जो प्रवर्तक कौन है देखिए, डिंग डोंग थ्योरी के प्लेटो, हेस एवं मैक्स मूलर। तो ये चीजें आपने याद रखनी है। हो सकता है इस तरीके से अब प्रश्न पूछा जाए कि डिंग डोंग थ्योरी को हिंदी में क्या कहा जाता है, तो ये आपका रनन है और इसके जो प्रवर्तक हैं ये प्लेटो हैं, हेस हैं और मैक्स मूलर। ये तीन नाम हैं जिन्होंने डिंग डोंग थ्योरी या रनन जो आपका सिद्धांत है इसको दिया था। नेक्स्ट आता है इसके पश्चात देखिए जो समन्वय, तो समन्वय तो आप सब लोग जानते हैं कि ये इसके प्रवर्तक कौन है, ये हैं हेनरी स्वीट। तो समन्वय का सिद्धांत किसने दिया था, हेनरी स्वीट ने। तो ये है भाषा संबंधी प्रमुख सिद्धांत, जो भाषा की उत्पत्ति के प्रमुख सिद्धांत हैं। ठीक है, तो इनको आपने इस तरीके से याद रखना है। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि दिव्योत्पत्ति के प्रवर्तक या इसका वर्णन कहां पर है, तो ये प्राचीन धर्म ग्रंथ है। अगर रनन है तो ये कौन है, प्लेटो, हेस और मैक्स मूलर है इसके प्रवर्तक। समन्वय के प्रवर्तक कौन है, हेनरी स्वीट है। इसके अलावा आप देखेंगे यो हे हो थ्योरी या जिसको हम कहते हैं श्रम ध्वनि, है ना, वो सिद्धांत किसने दिया है, जैसे इसको नवारेन दिया है। ठीक है, जैसे आपका संकेत है जिसको एग्रीमेंट थ्योरी कहते हैं वो रूसो ने दिया हुआ है, और इंगित जिसको हम जेस्चर थ्योरी कहते हैं ये डॉक्टर राय ने दिया हुआ है। तो ये अलग अलग जो भाषा के उत्पत्ति के प्रमुख सिद्धांत हैं, इसके बारे में भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी रखना बहुत जरूरी है। कब आ, किस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कोई नहीं जानता, खासकर यूजीसी नेट की परीक्षा में जब लगातार इसका स्तर बढ़ रहा हो, है ना, कठिन कठिनाई या कठिनता की ओर ये लगातार जा रहा है, तो ऐसे में आपको इस तरीके के प्रश्नों को पढ़ना बहुत जरूरी है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या यहाँ पर 67 है। देखिए, असंगत कथन कौन सा या से हैं। ठीक है, तो ऐसे प्रश्नों के लिए आपको बिल्कुल तैयार रहना है। कॉन्सेप्चुअल प्रश्न ज़्यादा पूछे जाएंगे, खासकर आपके अब वाली परीक्षा में। क्यों? क्योंकि अब जो हमारा पैटर्न है वो थोड़ा सा चेंज हो चुका है पूरी तरह से। ठीक है, वहां पर आपको अब सीधा प्रश्न बहुत कम पूछे जाते हैं, अब आपको इस तरीके के जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन हैं वो ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं। तो यहाँ पर भाषा के जो पारिवारिक वर्गीकरण को वंशात्मक, कला, कुलात्मक या ऐतिहासिक वर्गीकरण भी कहते हैं। तो देखिए, जैसे मैंने आपको पहले ही बात कही कि जो आपकी भाषाएं हैं देखिए उनको दो परिवारों में वर्गीकृत जो सॉरी हाँ हाँ जो दो आधारों पर इसको वर्गीकृत किया गया है, पारिवारिक जो वर्गीकरण है इसका है ना, एक आपका ऐतिहासिक और आकृति मूलक था, दूसरा आपका जो पारिवारिक था। तो भाषा के जो पारिवारिक वर्गीकरण को वंशात्मक, कुलात्मक या ऐतिहासिक वर्गीकरण भी कहते हैं। तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही बात है ये, ठीक है, कि जो आपकी भाषा का जो पारिवारिक वर्गीकरण है उसको हम क्या कहते हैं, वंशात्मक, कुलात्मक या ऐतिहासिक वर्गीकरण भी कहते हैं। दूसरा आता है इसमें, इसमें रचना तत्व की नहीं बल्कि केवल अर्थ तत्व का ध्यान रखा जाता है। तो यह कथन अपने आप में गलत है। क्यों? क्योंकि आपका जो पारिवारिक वर्गीकरण है उसमें रचना तत्व और अर्थ तत्व दोनों का ही ध्यान रखा जाता है, न कि सिर्फ अर्थ तत्व का ध्यान रखा जाता है। तो ये चीज आपने याद रखनी है कि अगर हम भाषा के वर्गीकरण की बात करें, पारिवारिक वर्गीकरण की बात करें, तो वहां पर क्या होता है उसमें कि रचना तत्व के साथ साथ आपका अर्थ तत्व का भी ध्यान रखा जाता है, दोनों चीजों का, ठीक है, रचना तत्व और अर्थ तत्व, ये आपने याद रखना है इसमें, ठीक है। तो ये वाला कथन अपने आप में गलत हो जाएगा। अगला कथन है देखिए, पारिवारिक वर्गीकरण के लिए छह महत्वपूर्ण आधार हैं। तो यह कथन भी अपने आप में सही है कि जो आपका पारिवारिक वर्गीकरण के लिए कितने महत्वपूर्ण आधार माने जाते हैं, तो छह महत्वपूर्ण आधार हैं। वो कौन कौन से देखिए, जैसे आपका पद रचना हो गया, वाक्य रचना हो गया, अर्थ हो गया, ध्वनि हो गया, शब्द हो गया और आपका स्थानिक जो समीपता हो गई। ये जो छह चीजें मानी जाती हैं। आप चाहें तो वीडियो को पीछे करके या स्टॉप करके इन चीजों को एक बार फिर से भी सुन सकते हैं कि मैंने कौन सी छह चीजें कही हैं। चाहे आपका पद रचना हो गया, वाक्य रचना हो गया, ध्वनि, अर्थ, शब्द और स्थानिक जो समीपता है, ये छह चीजें मानी जाती हैं जो इसके महत्वपूर्ण आधार माने जाते हैं। तो ये कथन भी सही है। और आखिरी जो कथन है यहां पर देखिए, इस वर्गीकरण में भाषा के इतिहास को आधार नहीं बनाया जाता है। तो ये वाला कथन भी अपने आप में गलत है। क्यों? क्योंकि जो पहला ही हमने कथन पढ़ा था देखिए, ये ऐतिहासिकता की बात यहां पर की है ना, ठीक है। तो इस वर्गीकरण में भाषा के इतिहास को आधार बनाया जाता है, तो इसीलिए तो इसको ऐतिहासिक वर्गीकरण भी कहते हैं, ठीक है। तो ये कथन अपने आप में ही गलत हो जाएगा। कई बार ऐसे ही आप देखते हैं कि परीक्षा में भी ऐसे ही पूछे जाते हैं, तो वहां पर जरा भी कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल समझ के करना है परीक्षा को, ठीक है। तो ये हो गया आपका कि इसमें जो असंगत कौन कौन से हैं देखिए, दूसरा और चौथा इसमें क्या है, गलत हो जाएंगे। रचना तत्व के साथ साथ अर्थ तत्व का ध्यान रखा जाता है और वर्गीकरण में भाषा के इतिहास को आधार बनाया जाता है, तो यहां पर नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका उत्तर दो और चार होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 69 है। देखिए, हम सबका प्यारा, आप सब लोग खाते भी होंगे, है ना, समोसा किस भाषा का शब्द है? तो देखिए, जो चीज हम लगातार खाते हैं उसके बारे में हो सकता है पूछा जाए परीक्षा में, इसलिए थोड़ा सा इस प्रश्नोत्तरी को रोचक बनाने के लिए भी हमने इस तरीके का प्रश्न रखा है। हालांकि यूजीसी नेट की परीक्षा में लगातार अब इस तरीके का एक प्रश्न पूछा जाता है कि एक आपको शब्द दे दिया जाता है, वो किस भाषा का शब्द है। तो चलिए आज हम समोसे के बारे में पढ़ लेते हैं कि समोसा किस भाषा का शब्द है। तो ये ये जो शब्द है देखिए, ये आपका फारसी भाषा का शब्द है। तो मैं बार बार हर एक लेक्चर में ये कहता हूं कि अरबी, फारसी और तुर्की ये बहुत ही महत्वपूर्ण जो भाषाएं हैं और इनके शब्द हमारे यूजीसी नेट की परीक्षा में लगातार पूछे जाते हैं। इन तीन भाषाओं को अपने मेनली फोकस रखना है कि इनसे इनके जो प्रमुख शब्द हैं, आपके पास कोई भी पुस्तक है वहां पर ये शब्द आपको मिल जाएंगे, वहीं से ही प्रश्न पूछे जाते हैं, वहां से बाहर से कहीं भी आपको प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो आप एक बार जो भी आपके पास पुस्तक है उसको जरूर पढ़िए। तो चलिए, आज हमें समोसे के बारे में पता चला कि समोसा जो है वो फारसी भाषा का शब्द है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 70 है। देखिए यहाँ पर हरियाणवी को बांगरू किसने कहा है? तो सबसे पहली बात तो यह है कि यहाँ पर एक प्रश्न मैं आपके लिए छोड़ता हूं कि जो हरियाणवी है वो किस अपभ्रंश से निकली हुई बोली है, ठीक है, और उसकी उपभाषा कौन सी है, ये भी आपको पता होना चाहिए। यहां पर हमने कहा गया प्रश्न रखा है कि हरियाणवी को बांगरू किसने कहा है? तो देखिए हरियाणवी को जो बांगरू कहा है ये कहा है ग्रियर्सन ने, जॉर्ज ग्रियर्सन, ठीक है। सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर चार, जॉर्ज ग्रियर्सन। और डॉक्टर जो धीरेन्द्र वर्मा है, इन्होंने हरियाणवी के संबंध में एक महत्वपूर्ण बात ये कही है। ये कहते थे कि जो हरियाणवी है या जो बांगरू है, जिसका अन्य नाम जाटू भी जिसको कहा जाता है, ठीक है, तो ये क्या है, ये आपकी खड़ी बोली की ही एक बोली, उपबोली है। तो ये मानते थे कि ये अलग बोली नहीं है, ये कौन सी है, खड़ी बोली ही बोली है। ये कौन मानते थे, डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए, तो आपको इस तरीके से भी याद रखना है कि धीरेन्द्र वर्मा ये मानते हैं, इन्होंने इसको खड़ी बोली की ही बोली माना है, कोई अलग से बोली नहीं माना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका विकल्प नंबर चार, इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कि ग्रियर्सन ने इसको क्या कहा है, बांगरू कहा है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, सेवेंटी वन, सेवेंटी वन प्रश्न है। देखिए, भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है। तो जैसे कि हमने पहले ही कहा कि आपकी जो भाषा परिवार हैं, सबसे पहली बात एक और भी महत्वपूर्ण चीज़ है कि भाषा परिवार कितने हैं। कई बार इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो आपने देखा होगा कई जगह आप देखते हैं कि अलग-अलग विद्वानों ने यहाँ पर भी अलग-अलग अपने अपने मत रखे हैं। कुछ एक मानते हैं कि ये प-, इनकी जो भाषा है, जो आपके भाषा परिवार हैं, ठीक है, विश्व में, तो उनकी संख्या कुछ बताते हैं कि तेरह है, कुछ मानते हैं बारह हैं, कुछ अठारह, तो इस तरीके से कुछ सौ मानते हैं इनकी जो संख्या है। जो आपकी फ्रीडरिश म्यूलर हैं, उन्होंने भाषा परिवारों की संख्या कितनी मानी है, सौ मानी है। जबकि डॉक्टर भोलानाथ तिवारी वगैरह वगैरह कुछ एक अन्य जो विद्वान हैं वो मानते हैं कि इनकी संख्या तेरह है विश्व की जो भाषा परिवार हैं। लेकिन निर्विवादित रूप से जो चार भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत कितनी आपकी भाषाएं, भाषा परिवार आते हैं, तो वो है मेनली अट्ठारह परिवार, जिसमें अगर हम बात करें यूरेशिया, जिसको यूरोप और एशिया में दस हैं, उसके बाद अफ्रीका भूखंड में सबसे ज़्यादा जो दूसरे नंबर पर हैं वहाँ पर तीन हैं, और प्रशांत महासागरीय जो भूखंड है वहाँ पर चार जो आपके भाषा परिवार हैं। फिर आपका अमेरिका भूखंड आता है जिसमें सिर्फ अमेरिकी परिवार की एक भाषा आती है। तो कुल मिलाकर ये अठारह भाषा परिवार आपके होते हैं। तो यहाँ पर भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है पूछिए। देखिए इनमें से जो भारोपीय परिवार है, देखिए भारोपीय परिवार के जो अन्य नाम है ये भी आपको पता होना चाहिए, जैसे आपको इंडो जर्मनिक या फिर भारत हित्ती परिवार भी इनको कहते हैं, और आर्य परिवार भी इनको कहा जाता है भारोपीय परिवार को, ठीक है। तो यहाँ पर भारोपीय परिवार के अंतर्गत आपकी जो भाषाएं आती हैं, देखिए ये लगभग दस भाषाएं इसके अंतर्गत आती हैं और उन दस भाषाओं की जानकारी आपको होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर जो होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर दो, सियोयन। तो जो सियोयन है देखिए यही आपका जो भारोपीय परिवार की भाषा के अंतर्गत नहीं आता है। आपकी जो हम भारोपीय परिवार की जो भाषा का वर्गीकरण होता है देखिए वो ध्वनि के आधार पर उसकी दस शाखाओं को माना गया है। इसमें आपका सतम और केतुम दो वर्गों में इनको बांटा गया है। देखिए सतम वर्ग की जो भाषाएं हैं इसमें आपकी लगभग चार भाषाएं आती हैं, जैसे भारत ईरानी हो गया जिसको हम आर्य भी कहते हैं, उसके बाद बाल्टोस्लाविक है और उसके बाद अर्मीनी और अल्बानी। ये जो चार आती हैं ये आपकी शतम वर्ग की भाषाएं आती हैं। और इसके अलावा जो छः हैं देखिए जिसमें आपके जर्मनिक हो गया, केल्टी हो गया, ग्रीक हो गया और तोखरी हो गया, हिटाइट और इटैलिक। तो ये आपकी किस में आती हैं, ये आती है आपकी केतुम वर्ग में। तो हो सकता है इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाए कि भारोपीय परिवार की जो दस शाखाएं हैं उनको कितने वर्गों में बांटा गया है, तो दो वर्गों में बांटा गया है। तो वो कौन कौन से हैं, शतम और केतुक। तो ये आपको पता होना चाहिए, शतम और केतुम, ठीक है। तो ये दो नाम हैं, इन वर्गों में इनको बांटा गया है। तो शतम में आपकी चार आती हैं, इसमें आपकी छह आती हैं। तो भारोपीय परिवार में ये छह आती हैं। और सियोयन किस भाषा परिवार का शब्द है, सॉरी किस आ, परिवार की भाषा है, ये आप मुझे बता सकते हैं। और आपके लिए भी प्रश्न है, मेरे लिए भी प्रश्न है, तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पर आपके लिए रखा है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या सेवेंटी टू है। देखिए स्थापना और तर्क से रिलेटेड प्रश्न है ये। हिंदी अभिव्यक्ति की एक संपूर्ण और सशक्त सर्वसमावेशी बहुलतावादी सांस्कृतिक इकाई है। तो ये कथन क्या है, बिल्कुल सही है। जो आपकी स्थापना है देखिए हिंदी अभिव्यक्ति की एक संपूर्ण और सशक्त सर्वसमावेशी बहुलतावादी सांस्कृतिक इकाई है, क्योंकि भारत के एक बड़े भूभाग की बोलियों का समूह इसकी शक्ति को बढ़ाता है। तो यह कथन भी क्या है, सही है कि जो आपकी हिंदी भाषा है वो एक बड़े भूभाग में बोली जाती है, ठीक है, और बोलियों की बोलियों का समूह है ये, है ना, सत्रह बोलियों का मिश्रण है ना। तो दोनों ही कथन क्या है, इसमें स्थापना भी सही है और तर्क भी इसमें क्या है, सही हो जाएंगे। तो विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तिहत्तर है। यहां पर देखिए देवनागरी लिपि की विशेषताएं बताइए। तो इस तरीके के प्रश्न आप देखेंगे यूजीसी नेट में पूछे जा रहे हैं, लगातार पूछे जा रहे हैं। तो देखिए जो देवनागरी लिपि है उसकी जो विशेषताएं हैं वो कौन कौन सी हैं। तो आपने भाषा की जो विशेषताएं वो तो याद रखनी रखनी है। इसमें आप फर्स्ट इकाई में देखिए, जैसे कि आज का हमारा पूरा का पूरा लेक्चर पहली इकाई से रिलेटेड ही है, तो इसमें आपने पाली की जो विशेषताएं वो रखनी है और आपकी अवधी की विशेषताएं, ब्रज की विशेषताएं और खड़ी बोली की जो विशेषताएं वो तो रखनी ही है, लेकिन आपकी देवनागरी लिपि है ये भी हमने इसको साथ ही साथ याद रखना है कि इसमें कौन कौन सी चीजें विशेष हैं, ठीक है। तो यह अक्षरात्मक लिपि है। तो देवनागरी लिपि के ऊपर हमने एक कंप्लीट लेक्चर तैयार किया हुआ है इकाई एक में, आप देख सकते हैं उसको, जो हमारा भाषा वाला पोर्शन है वहां पर हमने अच्छे से इसको डिस्क्राइब किया हुआ है कि अक्षरात्मक लिपि क्या है, वर्णनात्मक क्या है, ये सारी चीज़ें हमने वहां पर अच्छे से डिस्क्राइब की हुई हैं। आप चाहें तो एक बार वो वाला लेक्चर जरूर देखें, आपके लिए ये लग, ये प्रश्न जो है बहुत ही ईजी हो जाएंगे। इसमें सभी ध्वनियों को अंकित करने की क्षमता है, तो ये वाला कथन भी क्या है, बिल्कुल सही है कि आपकी जो हिंदी भाषा है या देवनागरी जो लिपि है, जितनी भी ध्वनियां हैं उनको अंकित करने की क्षमता इसमें मानी जाती है। देवनागरी लिपि में मूक वर्ण की समस्या नहीं है। तो आप देखते हैं जिस तरीके से अंग्रेजी में आप देखते हैं कि बहुत सारे शब्द आपके साइलेंट हो जाते हैं, जैसे नॉलेज में के है ना, निमोनिया में पी, इस तरीके के साइकोलॉजी में पी है ना, ऐसे ऐसे बहुत सारा बहुत सारे जो आपके साइलेंट जिसको मूक वर्ण कहा जाता है, वो समस्या आप देखते हैं कि हिंदी में बिल्कुल भी नहीं रहती है। अगर आपने किसी शब्द को लिख दिया तो आपको उसको उच्चारित करने के लिए आपके पास एक ध्वनि जरूर होगी, जो ऊपर भी हमने कहा है कि ध्वनियों को अंकित करने की उसमें क्षमता है। तो ये वाला कथन भी इसमें सही है और इसमें प्रत्येक ध्वनि के लिए एक निश्चित वर्ण है, तो ये कथन भी सही है। तो जितने भी आपके चारों के कथन, चारों जो कथन है वो क्या है, बिल्कुल सही कथन है, है ना। तो ये सब के सब क्या है, देवनागरी लिपि की विशेषताएं हैं। तो ये था प्रश्न संख्या 73। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन क्या है यहां पर देखिए, हमारी छाती पर दंड करें राजा प्रजा और सहचोर, यह वाक्य किस बोली का है? तो देखिए इस तरीके के प्रश्न हो सकता है पूछे जाएं और पूछे जा रहे हैं। आप देखते हैं कि आपको दो तीन पंक्तियां दे दी जाती हैं, या तो उनमें आपको कुछ एक शब्दों के अर्थ बता दिए जाते हैं कि उनका भावार्थ क्या है, उससे उसमें कवि क्या कहना चाह रहा है या उसके अंदर जो कह रहा है वक्ता वो क्या कहना चाहता है, इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। यहां पर हमने प्रश्न रखा है कि एक आपको शब्द, एक पंक्ति है कि वो किस बोली की है। तो बोलियों में देखिए यहां पर मान लीजिए आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, आपकी यूजीसी नेट में आप एक बार फिर से नोट डाउन कर लीजिए, आपके पास आपका सिलेबस होना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो अपने सिलेबस को हमेशा साथ रखिए, उससे आपको लगभग 25% तो वहीं से ही आपका क्लियर हो जाता है कि बहुत सारी चीज़ें आपको वहीं से ही निकल जाती हैं। तो एक चीज़ आपने देखा होगा कि आपके पास जो ये चार विकल्प यहाँ पर हमने रखे हैं, देखिए इसमें से कौन कौन सी ऐसी बोलियां हैं जिनको हमारे पाठ्यक्रम में बाकायदा चिन्हित किया हुआ है कि उनको ही आपने पढ़ना है। तो मैंने पहले भी कहा था और जब हमने पहले ही लेक्चर में ये चीज़ कही थी, जब हम इस चैनल को स्टार्ट कर रहे थे, जब हमने ये बात कही थी कि कितने इकाइयों में बंटा हुआ है हमारा जो सिलेबस है, ठीक है, तो वहाँ पर हमने देखा था कि आपकी जो तीन प्रमुख बोलियां हैं उनके बारे में आपको अलग से जोर देकर कहा गया है कि इनको आपने पढ़ना है, इनकी विशेषताओं को भी, ठीक है। तो उसमें कौन कौन सी थी आपकी, अवधी हो गया, खड़ी बोली हो गया और ब्रज हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अवधी ही है हमारे पास, है ना, तो इसकी ही ये पंक्तियां हैं। तो ये तो होगी एक ट्रिक इसको याद करने की, और हमेशा ये ट्रिक भी काम नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि यूजीसी नेट का सिलेबस बहुत बड़ा है, है ना, तो इसलिए ज़्यादातर मामलों में क्या है कि आपने ये रखना है ध्यान कि ये तो हमारे पाठ्यक्रम में हमें अलग से नहीं बोला है याद करने के लिए, अवधि इसका हो सकता है, ये एक थोड़ा सा आपको एज रहेगा, ठीक है। दूसरी चीज कि आपको जो अवधि की हमने विशेषताएं पीछे वाले लेक्चर में या पीछे वाला जो हमारा मॉक टेस्ट हुआ है वहां पर भी हमने अच्छे से बताई थी, और इस पर भी हमने एक कंप्लीट लेक्चर तैयार किया हुआ है कि अवधि की कौन-कौन सी प्रमुख विशेषताएं हैं, अवधि आपकी किस तरीके की जो बोली है, उकार बहुला है, आकार बहुला है या कुछ अलग है, तो वो चीज़ भी आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाएं तो वो भी ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए हो सकता है। तो आप चाहें तो उस लेक्चर को एक बार ज़रूर देखिए, अवधि की जो प्रमुख विशेषताएं हैं। तो ये जो पंक्तियां थी देखिए ये अवधि बोली की हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, आठवीं अनुसूची में बयानवे संविधान संशोधन द्वारा किस भाषा को सम्मिलित किया गया है? तो देखिए बहुत ही रोचक और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर रखा गया है ये कि इस प्रश्न को भी हमने इस इस प्रश्न के बारे में हमने पहले ही अच्छे से discuss किया हुआ है वहां पर, और ये सिंपल सा क्वेश्चन है, लगातार इसको पूछा भी जाता है और इसीलिए मैंने आपको एक बार फिर से इसको रखा है कि जो बयानवा संविधान संशोधन था देखिए उसमें आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं हुई थी वो किन भाषाओं को मिलकर बनी थी, वही ये भाषाएं हैं लगभग। तो यहाँ पर प्रश्न ये रखा है कि किस भाषा को सम्मिलित किया गया था, तो ये चारों ही भाषाएं थी और इसका जो फॉर्मूला हमने बताया था, इसको याद रखने की जो ट्रिक थी वो थी आपकी जो बोर्ड मास फॉर्मूला चलता है देखिए, है ना, तो इस तरीके से इसको याद रखना था। और ये कब जोड़ा गया था देखिए, जो बयानवा संविधान संशोधन कब हुआ था, अधिनियम 2003 में, 2003 में हुआ था और इसमें जो ये चार भाषाएं जोड़ी गई थी और इन चार भाषाओं को जोड़े जाने से ही आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं बनी थी और इनकी संख्या बढ़ गई थी, 22 तक पहुंच गई थी। तो देखिए बोर्ड मास से मतलब क्या है, बोर्ड से आपका क्या है, बोडो है, ठीक है, बो से आपका बोडो हो जाएगा और ड से आपका क्या हो जाएगा, ड से आपका डोगरी हो जाएगा और माँ से आपका क्या हो जाएगा, मैथिली हो जाएगा और स से आपका संथाली हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने इसको याद रखना है कि बयानवा संविधान संशोधन 2003 में हुआ था और इसमें चार भाषाएं जोड़ी गई थी। चार भाषाओं को याद करने की ट्रिक है आपकी बोर्ड मास, ठीक है, बोडो, मैथिली, डोगरी और संथाली। तो इस तरीके से आपने इसको याद रखना है। कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि मूल संविधान में कितनी भाषाएं थी, तो वो 14 भाषाएं थी, ठीक है। 21वें संशोधन के अंतर्गत इसमें जो आपका 1967 में हुआ था देखिए, जिसमें सिंधी को जोड़ा गया था और ये 15 हो गई थी। 15 के बाद जो 71वां संशोधन था 50 संशोधनों के बाद हुआ था, ठीक है। तो देखिए इक्कीसवें के बाद इकहत्तरवें संशोधन में आपकी तीन भाषाएं जोड़ी गई थी। उन तीन भाषाओं को याद करने की जो ट्रिक है देखिए वो क्या है, वो है नमक, ठीक है। मतलब पचासवें संशोधन के बाद नमक खाया, ठीक है, भाषा भाषाओं वालों ने, ठीक है। तो नमक से आपका न से देखिए नेपाली है, ठीक है, माँ से आपका क्या है, मणिपुरी है और क से आपका कोंकणी है। तो नेपाली, कोंकणी और मणिपुरी ये कब जोड़ी गई थी आपकी उन्नीस सौ अधिनियम जो आपका इकहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम था उन्नीस सौ बयानवे में, ठीक है। तो वहां पर इसमें क्या तीन भाषाएं जोड़ी गई थी जिनको याद करने की ट्रिक है नमक, और आखिरी में जो चार भाषाएं जोड़ी गई थी उनको याद करने की ट्रिक है बोर्ड मास। ठीक है, तो ये हो गया आपका प्रश्न संख्या सेवेंटी फिफ्थ। अब हम देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है। यहां पर देखिए पूछा क्या गया है, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत दो अन्य बोलियों ताजुबेकी और निमाड़ी को किसने स्वीकार किया है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, आप चाहें तो इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए या नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा डॉक्टर भोलानाथ तिवारी। तो इन्होंने क्या माना है कि जो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत इन्होंने दो अन्य बोलियां जो आपका ताजुबेकी और निमाड़ी को इन्होंने स्वीकार किया हुआ है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए डॉक्टर भोलानाथ तिवारी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 77 है। देखिए कौन सी उपभाषा ट वर्ग बहुला है। तो एक बार फिर से देखिए भाषा आपकी जो उपभाषा है उसके बारे में पूछा गया है। तो राजस्थानी हिंदी, बिहारी हिंदी, पश्चिमी हिंदी या फिर ये सभी या फिर कोई नहीं। तो देखिए ट वर्ग बहुला आपकी जो भाषा है वो कौन सी है, वो है राजस्थानी हिंदी। तो राजस्थानी हिंदी को चार भागों में विभक्त आगे किया गया है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी, दक्षिणी राजस्थानी। ठीक है, इनको अलग भी नाम दिए हैं जैसे मालवी, मेवाती, है ना, जयपुरी जिसको ढूंढानी भी कहते हैं। ठीक है, उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए और ये कहाँ कहाँ बोली जाती हैं उनके बोली क्षेत्र भी आप पढ़ लीजिएगा, वो ज़्यादा बेनिफिट बेनिफिशियल हो सकते हैं आपके लिए। इस तरीके के ही प्रश्न यूजीसी नेट में पूछे जाते हैं। तो जो बिहारी हिंदी है ये आपकी इकार बहुला है। ठीक है, हमनी के जो आप देखते हैं कि ई का इकारांतता है इसमें मतलब। ठीक है, पश्चिमी हिंदी आपकी ओकार और आकार बहुला दो तरीके इसमें आते हैं, वो कौन कौन सी हैं, तीन तीन जो छः इसमें बोलियां हैं। और इससे पहले वाला प्रश्न हमने रखा था कि उन्होंने ताजुबेकी और निमाड़ी दो मानी है भोलानाथ तिवारी ने, तो ये आठ उन्होंने कर दी थी संख्या। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि आपकी जो पश्चिमी हिंदी है, देखिए पश्चिमी हिंदी कैसी है, आकार बहुला भी और उकार बहुला, कौन कौन सी उसमें आकार में आती है, कौन सी उकार में आती है, ये चीज़ आप जरूर पढ़ के जाइएगा और वो चार्ट अपने मन में बिठा लीजिएगा भाषा से संबंधित, वहां से लगातार एक प्रश्न पूछा जाता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा था वहां पर, यहां पर देखिए वो होगा राजस्थानी हिंदी, बाकी इसमें नहीं है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, 78 प्रश्न देखिए, मोगलान के अनुसार पाली भाषा में ध्वनियों की संख्या कितनी है। तो देखिए एक चीज आपने याद रखी होगी कि जो जब हम पाली भाषा के बारे में पढ़ रहे थे तो वहां पर हमने देखा था कि पाली भाषा के तो तीन महत्वपूर्ण व्याकरण ग्रंथ माने जाते हैं। देखिए मोगलान का मोगलान व्याकरण, कच्चायन का कच्चायन व्याकरण और सद्यनीति व्याकरण, जिसके रचनाकार कौन थे, अग्गवंश थे। ठीक है, तो यहां पर मोगलान के अनुसार पूछा गया है कि पाली भाषा में ध्वनियों की संख्या कितनी है। तो देखिए अगर हम बात करें देखिए कच्चायन की, या जिसको हम महाकच्चायन भी कहते हैं, उन्होंने आपके जो पाली भाषा में जो कितनी ध्वनियां स्वीकार की हैं तो उन्होंने 41 मानी है आपके महाकच्चायन ने। अगर हम बात करें देखिए आपके मोगलान ने, तो मोगलान ने ये संख्या मानी है 43। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये 43 हो जाएगा। और इसमें आपका जो 43 उन्होंने किस तरीके से मानी थी, देखिए आप में इसमें उन्होंने देखा था कि 10 स्वर हैं और 33 इन्होंने क्या माने हैं उसमें व्यंजन माने हैं, तब जाके ये 43 होती है। ठीक है, अगर इस तरीके से पूछा जाए कि पाली में जो प्रयुक्त जो वर्ण है उनकी संख्या मेनली कितनी है, तो वो लगभग आपके उनतालीस इसको माना जाता है, जो आपका ये वाला विकल्प तब सही हो जाएगा अगर ऐसे ही पूछा जाए कि सर्वविदित कौन से हैं, तो इसमें आपके दस स्वर रहेंगे, है ना। जैसे ह्रस्व स्वर इसमें आपके पांच हैं, अ, इ, उ, ए और ओ। ठीक है, उसके अलावा जो आपके दीर्घ स्वर हैं आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए और औ, तो ये आपके इसमें दीर्घ स्वर आ जाएंगे। इसमें आप देखते हैं कि क वर्ग के अंत में जो आने वाला अंग है वो इसमें नहीं आता है, और च, छ, ज, झ, य, तो ये वाला जो आखिर वाला य है वो भी इसमें नहीं आता है। ठीक है, बाकी म तक के सारे जो आपके स्पष्ट व्यंजन हैं वो इसमें आपके आ जाएंगे, जो आपका पाली वर्ण है। और उसके अलावा य र ल व श स, य र ल व स इसमें आ जाएगा। ठीक है, आपका स स्लेट वाला, तो ये आपके अंतस्थ में इसमें आते हैं, और ह का भी इसमें प्रावधान है। ठीक है, फिर इसके अलावा जो आपका श शलगम और षटकोण वाला है तो उनकी जगह सिंपली इसमें सिर्फ स स्लेट वाला ही इसमें प्रयुक्त होता है और नहीं होते। तो ये चीज़ें भी आपने याद रखनी है। तो ये कुल मिला के थर्टी नाइन इनकी संख्या मानी जाती है पाली की। और इसके अलावा पाली की आपकी जो विशेषताएं हैं, त्रिपिटक जो ग्रंथ हैं उसमें आपके अभिधम्म पिटक, शुद्ध पिटक और विनय पिटक, इनके बारे में भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी रखना यहाँ से जरूरी है। वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत की जो विशेषताएं हैं उनको भी पढ़ के जाइएगा, उनके जो वर्ण व्यवस्था है उसको भी पढ़ के जाइएगा, वो भी आपको हो सकता है परीक्षा में पूछा जाए। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। आज का सेवेंटी नाइन्थ जो प्रश्न है, देखिए यहां पर प्रश्न पूछा गया है कि हिंदी का सबसे प्राचीन व्याकरण कौन सा है। तो देखिए अगर हम प्राचीन व्याकरण की बात करें, आपने देखा होगा यूजीसी नेट हिंदी की पूर्व की जो परीक्षा में इस तरीके के प्रश्नों के बारे में भी पूछा गया है, है ना, कि आपके या तो व्याकरण दे दिए जाएंगे, उसके रचनाकार कौन हैं। ठीक है, तो यहां पर देखिए प्रवेशिका हिंदी व्याकरण रामदहिन मिश्र की ये रचना है। ठीक है, ये पूर्व में पूछा गया है ये प्रश्न कि प्रवेशिका हिंदी व्याकरण किसका है, तो रामदहिन मिश्र का है। हालांकि इसका रचना काल पाठ्यक्रम सॉरी हमारे जो पाठ्यपुस्तक है उसमें नहीं है, लेकिन इसके अलावा जो हिंदुस्तानी ग्रामर है, देखिए इसके जो अगला जो ये हिंदुस्तानी ग्रामर है इसकी जो रचना काल है देखिए वो सत्रह सौ नब्बे माना गया है। ठीक है, सत्रह सौ नब्बे माना जाता है। और जॉर्ज ग्रियर्सन और सुनीति कुमार चटर्जी इसको क्या मानते हैं, हिंदी का पहला जो आपका व्याकरण मानते हैं। और इसके जो रचनाकार हैं देखिए वो कौन है, जॉन गिलक्राइस्ट हैं। ठीक है, तो जॉन गिलक्राइस्ट ने हिंदुस्तानी जो ग्रामर 1790 में लिखा हुआ है। कौन इसको पहला ग्रामर मानते हैं, जॉर्ज ग्रियर्सन और सुनीति कुमार चटर्जी। ठीक है, तो ये दो नाम हैं। फिर आता है आपका हिंदी कवायद, तो ये लल्लू लाल का है, इसका भी हमें समय निश्चित मालूम नहीं है कि ये कब लिखा गया था। ठीक है, फिर आखिरी जो आता है देखिए ब्रजभाषा व्याकरण, तो जो ब्रजभाषा व्याकरण है यही हिंदी का सबसे प्राचीन व्याकरण माना जाता है और इसका जो रचना काल है देखिए ये 1658 के आसपास माना जाता है या 1658 इसका समय माना जाता है। ठीक है, और मिर्जा खां के द्वारा ये लिखा गया था आपका ब्रजभाषा व्याकरण। तो ये नाम भी आपको याद होना चाहिए कि ये किसका है ब्रजभाषा व्याकरण, मिर्जा खां। तो इन्होंने इसको लिखा था। ठीक है, मिर्जा खां के द्वारा रचित जो ब्रजभाषा व्याकरण 1658 में है, ये हिंदी का पहला व्याकरण है। तो यहाँ पर हमने हिंदुस्तानी ग्रामर की बात की थी। जो हिंदुस्तानी ग्रामर है देखिए ये अंग्रेजी पद्धति पर लिखा हिंदी का पहला व्याकरण है। तो ये चीज आपने याद रखनी है। क्लियर है? चलिए आज का आखिरी प्रश्न आप सबके लिए फीडबैक के तौर पर भी हो सकता है कि आपको प्रश्नोत्तरी देकर कैसा महसूस हुआ या फिर कैसा आप महसूस कर रहे हैं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता हो, तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हमारी हर एक वीडियो लगातार यूं ही पहुंचती रहे और आपका प्यार स्नेह हमें यूं ही मिलता रहे। एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अंत तक बने रहने के लिए, और एक बार फिर से आपको ये मैसेज कि घर पर रहें, सुरक्षित रहें। शुक्रिया, जय हिंद।